अब थोड़ा बहुत मोटिवेट भी हो जाते हैं यहां पर कॉनको ने जो कॉम्पिटेशन एक्जाम्स की तयारियां कर रहे हैं बहुत सारे होंगे तो जब वहां पर उसमें थोड़ा बहुत जब कभी ऐसा होता है कि हमारे हाथों सबलता लग जाती है और सबलता से हम कुछी च्छन दूर होते हैं और उस समय हमारे साथ कुछ ऐसा हो जाता है जिसोज़से हम सबलता को नहीं प्राप्त करते हैं तो उस समय आपके मन में क्या भावना आती है सुनिएगा और जो संघर्स किया होता है उसी संघर्स पे ये कविता बैस्ट है आप लोग सुनिएगा सहर्स संघर्स किया है दिन रात फिर कैसे कहूं इसे मेरी मात बेशक रही होगी किंचित कमी पर यूँ लोटन जाओंगा अथक चलता आया हूं अथक चलता जाओंगा पत का पतिक हूं जीत हार से ना घबराओंगा लाख कंटक मिले हो राहो मैं भले पर ये कदम थमने ना दूँगा कभी राही हूं मैं मंजिले तलास लूँगा अपनी राहें छोड़ियूं गुजरन जाओंगा कभी राहें छोड़ियूं गुजरन जाओंगा कभी जब हम देखते हैं कभी competition exam में हम लोग तयारियां कर रहे होते हैं और उसके बाद कभी market के और जाना होता है और वहां की चका चोंदवरी life हम देखते हैं और तब हमारे मन में कुछ ऐसा ही कुछ जोस और जुनून आता है लेकिन कभी कभी उस परिपेक्ष में भी हम अपने आपको किस प्रकार से control में करते हैं और किस प्रकार खुद को self motivate करते हैं जड़ा सुनिएगा भीतर की आग जलाए रखूंगा भीतर की आग जलाए रखूंगा बारी सेह बाहर पर भीग नहीं जाओंगा ये सरद हवाएं ये मोशमी बरसातें ये रोशनियां ये हसी नजारे सब साजी से हैं कि कुछ आग बुझे पर मैं थामे रखूंगा एक अलाव और होने दूँगा रोशनी का फैलाव एक दिन ऐसा आएगा संघर्स सफल हो जाएगा उस रहा चलेगी ये दुनिया जिस रहा को मैंने सिंचा है थैंक यू सो मच